आजय संसद में धन्यवाद प्रस्ताव पर बहस शुरु होगी लोगसभा में चर्चा की शुरुवात अनुराग ठाकोर और अजय سभा में चर्चा की शुरुवात सुधान शुत्रिवेदी करेंगे राश्ट्रपति की अभिभाशन पर लोगसभा में चर्चा के लिए 20 घंटे का समय तै किया गया है पीम मोदी धन्यवाद प्रस्ताव पर 2 या 3 जुलाई को जवाब दे सकते हैं आपको बता दें कि 18 लोगसभा का ये सत्र जिसमें धन्यवाद प्रस्ताव को लेकर चर्चा होनी है और इस चर्चा पर शुरुवाद करेंगे अनुराग ठाकुर जबकि राज्यसभा में सुधान शुत्रिवेदी इसकी चर्चा करेंगे अप्रदार मंत्री नरेंदर मुदी दो या पीन जुलाई को इस पर जवाब दे सकते हैं और आपको बता दें कि वराश्ट्रोपती कि अब विवाशन के बाद ये धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा होनी है और दिल्ली में असद दिन वैसी के घर के बाहर लगी नेम प्लेट पर काली स्याही पोत्त दी गई दिल्ली पुलिस सीसी टीवी फुटेज देखकर आरोपी की पहचान करने की कोशिश कर रही है पुलिस ने अब नेम प्लेट को साफ कर दिया है तस्वीरें आपको दिखा दें असद दिन वैसी के दिल्ली सिर्थ बंगले के बाहर लगी नेम प्लेट पर किसे ने काली स्याही पोत्त दी है और ये किसने किया इसके लिए पुलिस प्रशासन पूरी तरह से उसकारी के साथ कारवाई करने में जुटा हुआ है और सबसे पहले नेम प्लेट को साफ किया गया उसके बाद अब पुलिस सी सी टी वी फुटेज खंगाल रही है और बढ़ते आगे आपको बता दें अक्टर राजपाल यादव को बड़ा जटका लग सकता है दरसल ट्रेक बाउंस होने का एक मामला है जुसमें 29 माई को दिल्ली की कड़कर डूमा दालत ने राजपाल यादव को 29 जून तक लगभग 14 करोड रुपए जमा करने का आदेश दिया था कोर्ट के आदेश का पालन नहीं होने पर राजपाल यादव को जेल भी जाना पड़ सकता है आपको बता दें कि राजपाल यादव ने साल 2010 में फिल्म अता पता लापता बनाने के लिए एक बिजनसमेंट से 5 करोड रुपए ब्याज पर लिये थे और ब्याज समय जब रक मकदमा दर्च कराया और इस पूरे मामले में राजपाल को जेल भी जाना पर सकता है चेक बाउंस मामले में राजपाल यादव को जेल भी जाना पर सकता है चेक बाउंस हुआ था और बता दें कि किसी फिल्म के निर्मान के लिए ये रुपए लिये गए थे ऐसा दावा कि जा रहा है अलागि इस पूरे मामले में अब अदालत क्या कुछ फैस्टा लेती है यह देखने का बुश्यक्त